असलाम अलेकुम चीवियों कैसे हैं आप सब अमीद करता हूं आप सब क्रियास से होंगे तो आज मैं एक और नई वीडियो के साथ आजरू हूँ आपकी इतमत में तो आज हम बात करेंगे कि आप अपनी चार फिट डिश के सिग्रल इंक्रीज कैसे कर सकते हैं 100% करने के लिए आपकी डिश का जो फोकल पॉइंट है उसका कुरेक्ट होना सबसे एहम चीज है अगर आप उसका फोकल पॉइंट चेक करके अगर आप उसके सैटिंग करते हैं तो यह हो इनी सकता कि डिश के सिग्रें 100% ना है तो चलते हैं तफसील के साथ आपको दिखाते हैं डिश। डिश घिख्र के ओपर फोकल पॉइन कैसे आप उसकी मिजर्मेंट कर सकते हैं और इसके सिग्नल बहा सकते हैं उ चलते हैं जट जी विव्योर्जा आप देख सकते ह। हे चार-फिर डिश की सलाखे है देखी है अब देख सकते हैं लनारों-पे-चार इंच का भाहर पर लगी हुई है और यह डिश देखें इसके कनारे देखें बिलकुस साथ में ही सलाख शुरू हो रही है आप देख सकते हैं तो अब भी मैं आपको दिखाता हूं कि आप देख सकते हैं इसको अगर आप यह वरी इस लाग जो गलत लगी है इसको तीनी जंदर करके लगाएंगे ना सुलाग करके दुबारा से यह देखें तो आप इसके 100% सिगनल बढ़ा सकते हैं उस दिश्ट की तरह वो देखें यह पाक सैट पर लगी है वो एशिया सैट प करूंगा तो वो 85-90% हो जाएंगे ठीक है यह देखें अभी मैं जा रहा हूं मेजर्मंट की दरफ आपको परमाईश इंची टेप से दिखाता हूं कैसे कर सकते हैं यह देखें इसका फोकल पॉइंट आप देख सकते हैं कॉनेक्ट जो फोकल पॉइंट आ वह 18 इंच होना चाहिए यह देखें चार फिट डिश का फोकल पॉइंट 18 इंच होना चाहिए और जो फोकल पॉइंट गलत होगा आप भी अपनी डिश की परमाईश कर सकते हैं उसमें अगर गलत है तो उसको 18 इंच कर लीजेगा यह देखें अभी मैं आपको सही तरीके से इसको दिखाता हूं यह देखें यह 16 इंच पे है इसका फोकल पॉइंट यह 16 इंच पे है यह गलत है ठीक है आप कोई भी है अगर उसको आप 18 इंच कर लें तो आपके सिगनल 100% आ जाएंगे यह दोनों डिश हैं आपके सामने हैं यह मलूमाती वीडियो थी आपके लिए यह मेन चीज थी दिश में तो अगर आपको मेरी वीडियो प्सांदा है इसको लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें ओके जी अल्ला हाफिस